We the people, हम भारत के लोग। जब कोई मूवमेंट चलता है या जब कोई परिवर्तन चलता है या कोई बदलाव चलता है या कहीं असमानता को समानता में बदलना हो या जहां कोई बैरभाव उसको ख़त्म करना हो, सद्भाव में बदलना हो, कोई बुराई को ख़त्म करना हो, तो एक आंदोलन, एक इंकलाब, एक रिवोल्यूशन आता है। उसको बहुत सारे लोग मिलकर करते हैं। कोई ये कहे कि एक व्यक्ति ने वो किया है तो वो गलत होता है। ऐसा होता है कि एक व्यक्ति या कुछ लोग मिलके उसको आरंभ करते हैं, उसको चलाते हैं और पूरे मूवमेंट को बनाते हैं। एक व्यक्ति इसलिए नहीं कर सकता कि अगर एक व्यक्ति ही कर देता तो फिर बाकी लोगों को उसके साथ जुड़ने की जरूरत नहीं होती। मगर जो व्यक्ति आंदोलन चलाता है वो अकेला व्यक्ति शुरू में अपने पूरे परिवार को साथ लगाता है। अच्छे आंदोलन में ऐसा देखा गया है और ऐसा ही होता है। अगर कोई व्यक्ति किसी परिवार में से सिर्फ अकेला चले और वो ये कहे कि मेरे परिवार, मेरे दोस्त, मेरे मित्र मेरे साथ नहीं है, बाकी लोग आए, तो ऐसा आंदोलन कभी भी सफल नहीं होता, ऐसा इंकलाब कभी भी सफल नहीं होता। लोगों ने अपने पूरे के पूरे परिवार लगाए हैं, तब जाके कोई मूवमेंट होता है। We the people में भी आपको अपना पूरा परिवार लगाना पड़ेगा। अगर आप अपने पूरे परिवार को नहीं लगाएंगे, चाहे वो इंजीनियर है, चाहे वो डॉक्टर है, चाहे वो वकील है, चाहे वो कोई और दलबल सेना में है, या वो राजनीति में है, या वो धम्म में है, या वो किसी और सर्विस में है, किसान है, मजदूर है, महिला है, बच्चे हैं, आपको सभी लोगों को इसमें परिवर्तन के लिए मेहनत करनी पड़ेगी, इसको आगे बढ़ाना पड़ेगा, इसको एडॉप्ट करना पड़ेगा, इसको अंगीकार करना पड़ेगा, इस इंकलाब को, इस धारण को, इस बात को धारण करनी पड़ेगा। तब आपका परिवार बड़ा होगा, तब आपको भारत में संविधान के अनुसार लाभ मिल सकता है। अगर हम बुद्ध की बात करें, जिन्होंने अकेले चले और जिन्होंने 50,000 टीचर ऐसे बनाए, तो उन्होंने अपना पूरा परिवार गलाया है, पूरा परिवार उनका लगा था। उनके सारे भाई उन में लगे थे, उनके भाई आनंद थे, उनके भाई जितने भी थे, चचेरे और ममेरे, सारे भाई उनके साथ लगे। उसके बाद उनके जो माता है वो भी आ गई, उनकी पत्नी वो भी आ गई, और यहाँ तक कि उनका जो बेटा है वो भी आ गया। पूरा परिवार गलाया उन्होंने, पूरा परिवार इस काम में लगा, पूरा जीवन भर लगा।
तब जाके धम्म बढ़ा, तब जाके वहाँ परिवर्तन आया, तब जाके वहाँ लोग सुखी हुए, तब जाके लोगों ने शराब और हिंसा और व्यभिचार और गाली गलौच और झूठ, ये सब चीज़ें छोड़ी। तब भारत में सम्राट ashok का राज आया और सम्राट ashok ने पूरे भारत को महाभारत में बदला। सम्राट ashok ने भी अपने पूरे परिवार को लगाया। उनकी बेटी जो महिंद्रा थी और जो बेटा महेंद्र था, वो श्रीलंका में गए, सियोल में गए, जहां उन्होंने धम्म को फैलाया और उन्होंने आजीवन शादी नहीं की, पूरा परिवार खत्म हो गया, तब जाके धम्म पूरी दुनिया में फैला है। अगर संतों की और महापुरुषों की बात करेंगे तो जितने भी संत हुए हैं उन संतों ने शादियां नहीं की, या किसी संत की अगर शादी भी है तो भी वो लगातार लगातार अपने परिवार की चिंता ना करके परिवार के साथ ही लगातार पूरे समाज को बदलने में लगे रहे। किसी भी संत की आप कहानी उठा लीजिए। उसके बाद बाबा साहब Ambedkar ने अपने पूरे परिवार की लगभग आहुति दी है। सारे बच्चे उनके, लगभग 4-4 बच्चे उनके मरे हैं, और वो ऐसी स्थिति में जबकि उनका एक बेटा मरा हुआ है, फिर भी वो बाहर जा रहे हैं अपने बाकी 6 करोड़ लोगों का जीवन बदलने के लिए, भारत के 6 करोड़ लोगों का जीवन बदलने के लिए। परिवार को उन्होंने दाव पे लगाया, परिवार को ख़त्म किया, परिवार को गलाया, तब जाके आप लोग आज अच्छी नौकरी, अच्छा पैसा, या मोबाइल चला रहे हैं, या लैपटॉप चला रहे हैं, या बढ़िया कार में हैं, या बढ़िया घर में हैं, या बढ़िया खाना खा रहे हैं, या बढ़िया होटल में हैं, या बढ़िया बात कर रहे हैं, या कंफर्टेबल एक ज़िंदगी जी रहे हैं। साहब Kanshiram ने पूरा घर छोड़ दिया और पूरे परिवार को, पूरे समाज को अपना घर माना, उन्होंने अपना जीवन गला दिया, तब जाके थोड़ा सा अधिकार आपका बचा है। उनके साथ जो लोगों ने काम किया और जो बुद्ध के साथ भिक्खु ने काम किया, उनकी स्टेज लगभग एक सी है। जो भिक्खु थे वो भी शादी नहीं करते थे, पूरी ज़िंदगी प्रचार प्रसार करते थे, और जो साहब Kanshiram जी ने जो लोग इकट्ठे किए उनमें से बहुत लोगों ने शादियां नहीं की, या जिन लोगों ने शादियां भी की हैं उन्होंने भी अपने परिवार की चिंता नहीं की, उनके परिवार गल गए, और तब जाके ये मूवमेंट बना, ये आंदोलन बना और ये इंकलाब बना। ऐसे बहुत से लोग हैं जो अभी भी काम कर रहे हैं जिन्होंने शादियां नहीं की हैं, और बहुत से सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने शादियां की हैं मगर वो भी दिन रात दिन रात लगे पड़े हैं। इसलिए आप अपने परिवार को लगाइए, आप अपने पूरे परिवार के साथ इसमें कूदिए अगर आपको बचना है। और ये जो हजारों संगठन बने हुए हैं इनको एक कीजिए, ये जो हजारों धाराएं बह रही हैं इनको एक कीजिए अगर आपको सैलाब लेके आना है। जब तक ये छोटी छोटी नालियाँ चलती रहेंगी, रिसती रहेंगी, इनमें सड़ा पानी चलता रहेगा, तब तक कहीं कोई इंकलाब नहीं आने वाला, सैलाब नहीं आने वाला। सैलाब वहीं आता है जहां सारी नदियां, सारे नाले एक साथ मिलते हैं, वहीं वो कीचड़ को और गंदगी को बहा के अपने साथ ले जाते हैं। जब सैलाब आता है तो नदी में रुका हुआ जितना सड़ा हुआ गला हुआ पानी होता है उन सबको बहा के ले जाता है और नदी फिर शुद्ध और साफ हो जाती है।
इसलिए आप अपने परिवार में जो आपके भाई हैं, जो आपके रिश्तेदार हैं, जो आपके नाते हैं, जो आपका बेटा है, जो आपकी बेटी है, जो आपका दामाद है, जो आपकी चाची है, जो आपकी ताई है, जो आपकी दादी है, नानी है, मामा है, मामी है, मौसा है, दोस्त हैं, नाती हैं, रिश्तेदार हैं, या जहां आप बिजनेस करते हैं उसमें जो लोग काम करते हैं, उन सभी को ये समझाना पड़ेगा कि ये बड़ा मुश्किल समय है। अगर आप इकट्ठे नहीं हुए सारे और आप इस काम में सारे नहीं लगे तो कोई नहीं बचेगा। ऐसा पहले भी हुआ है, जब सम्राट ashok के समय हम बड़े समृद्धशाली थे, पूरा इतिहास हमारा था, पूरी ज़मीनें हमारी थी, सारा व्यापार हमारा था, एडमिनिस्ट्रेशन हम चलाते थे, हम यहाँ के राजा थे, हम यहाँ के शासक थे। और जब हम बिखर गए और अलग अलग टूट गए और संघ में टूट गए, तब हमारा सब कुछ चला गया। शिक्षा चली गई, व्यापार चला गया, रोजगार चला गया, ज़मीनें चली गई, जायदाद चली गई और हम टूटे टूटे टुकड़ों में बिखर गए, जिनको आज जातियाँ बोला जाता है। फिर बाबा साहब ने हमको इकट्ठा किया और हम दोबारा से कुछ प्राप्त करके आए हैं। ये फिर चला गया है। इसलिए आप अगर इकट्ठे होंगे तो ये वापस आ जाएगा। अगर आप इकट्ठे नहीं हुए और अभी भी अपनी मूछें ऊपर करके घूमते रहे तो यकीन मानिए 30 साल बाद आपकी मूछें ही नहीं रहेंगी। क्योंकि अभी जो पैसा आपने दो चार कमाया है उससे आपके बच्चे रोटी खा लेंगे, जो पेंशन आपको आती है उससे आपके बच्चे रोटी खा लेंगे, उसको मकान को बेच के वो कोई ना कोई काम कर लेंगे या पढ़ लेंगे, मगर उनके बच्चों के पास मकान भी नहीं होगा बेचने के लिए। सारी एजुकेशन प्राइवेट हो गई है, सरकारी दफ्तर सब प्राइवेट हो गए हैं, सर्विसेज महंगी हो गई है, ज़मीनें अब आपके पास है नहीं, इंडस्ट्री के आप मालिक नहीं हैं, एजुकेशन आपके पास होगी मगर आपको कोई नौकरी देने वाला होगा नहीं। प्राइवेट में जात पूछ के नौकरी मिलती है, आपकी जात की तो कोई इंस्टीट्यूट और कोई ऐसी चीज़ है नहीं, तो आपको नौकरी मिलेगी कहाँ। विदेश जाने में आपको कोई पूछेगा नहीं क्योंकि आपकी एजुकेशन बहुत कम स्टैंडर्ड की हो जाएगी, या वहाँ पहले ही लोग जिनके हैं वही उनको बुलाएंगे। तो आप क्या करेंगे? आप स्किल्ड मजदूरी करेंगे। आप भले ही प्रोफेसर, डॉक्टर, IAS, IPS, बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट, बड़े अफसर हो सकते हैं, मगर आपके जो पोते और पोतियां होंगे वो पढ़े लिखे ड्राइवर, पढ़े लिखे घर में खाना बनाने वाले, पढ़े लिखे ठेला चलाने वाले, पढ़े लिखे मजदूरी करने वाले, पढ़े लिखे कहीं घास चीरने वाले, पढ़े लिखे कहीं पत्थर तोड़ने वाले, पढ़े लिखे कहीं आवारागर्दी करने वाले ऐसे होंगे जो आपके बच्चे कहेंगे कि हमारे दादा बहुत बड़े अफसर थे, हमारे दादा बहुत बड़े जज थे, हमारे दादा बहुत बड़े डिपार्टमेंट के मालिक थे, हमारे दादा बड़े पढ़े लिखे इंजीनियर थे, हमारे दादा बड़े एडवोकेट थे। ये सब कहानियों में आ जाएगा 30 साल के बाद में। आप रहेंगे नहीं, मगर होगा ऐसा ही अगर आप इकट्ठे नहीं हुए। इसलिए अपने परिवार को लगाइए और ऐसा मत सोचिए कि आपके पास तो बहुत धन और संपदा है इसलिए आपको ज़रूरत नहीं है, या आपके बच्चे पढ़ गए हैं आपको ज़रूरत नहीं है।
जात यहाँ से गई नहीं है, जातियाँ अभी यहाँ बटी हुई हैं। जब तक जाति रहेगी आपका शोषण होता रहेगा। अगर आपने जातियाँ ख़त्म कर दी होती तो एक बार को आप बच सकते थे। इसलिए जातियाँ पूछ पूछ के नौकरियाँ दी जाएंगी, जातियाँ पूछ पूछ के काम दिए जाएंगे। आपको दिक्कत होगी, आपके पोते पोती को दिक्कत होगी। इससे बचने के लिए तरीका है कि आप अभी भी इकट्ठे हो जाइए। We the people एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां संविधान के तहत में सारे लोग इकट्ठे हो रहे हैं। आप जितना जल्दी हो सके वहां इकट्ठे हो जाइए। धन्यवाद।